जय धन्वंतरी। मैं डॉक्टर सोनाली। आज के डिस्कशन का टॉपिक है कफ दोष, जो आयुर्वेद के बेसिक प्रिंसिपल त्रिदोष में से एक दोष है। आज मैं आपको कफ दोष के पर्याय, स्वरूप, गुण, प्राकृत कर्म के साथ साथ कफ के 5 प्रकार और उनके स्थान तथा प्राकृत और विकृत कर्म के बारे में बताऊंगी। होप आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा और आप इसे लाइक तथा शेयर जरूर करेंगे। यह वीडियो आपको एग्जाम प्रिपरेशन के लिए उपयोगी होगा, तो इसे आप अंत तक जरूर देखें। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक कफ दोष। कफ दोष त्रिदोष का तीसरे नंबर का दोष है। शरीर की वृद्धि तथा उपचय कफ दोष के कारण होती है। सगर्भावस्था में गर्भ की वृद्धि स्पीडी होती है तथा प्रसव के बाद धीरे धीरे होती है। यह वृद्धि सेल डेवलपमेंट के कारण होती है, जो कफ का कर्म है। इसके अलावा इम्यूनिटी भी डेवलप होती है, जिसे आयुर्वेद में ओज कहा गया है। यह भी कफ का ही प्राकृत कर्म है। इसे आप कफ की महत्ता समझ सकते हो। सबसे पहले हम कफ के पर्याय देखते हैं। श्लेष्मा, क्लेद, स्नेह, संघात, घन, सौम्य धातु, बलि आदि कफ के पर्याय हैं। शरीरस्थ स्रोतों का संयोजन करने के कारण कफ को श्लेष्मा कहते हैं। कफ का स्वरूप स्नेह जैसा होने के कारण स्नेह तथा सौम्य धातु कफ का पर्याय है। क्लेदन कर्म के कारण क्लेद और संघात कफ का पर्याय है तथा स्वरूप के कारण घन भी कफ का ही एक पर्याय है। अब आगे कफ का स्वरूप देखते हैं। मैंने आपको वात और पित्त दोष के वीडियो में बताया है कि आत्मरूप को ही स्वरूप कहते हैं, अर्थात कफ के गुण कर्म ही कफ का स्वरूप है। इसीलिए श्वैत्य अर्थात श्वेतवर्ण, शैत्य अर्थात शीत गुण, गौरव, स्नेह, माधुर्य तथा पिच्छिल कफ का स्वरूप है। प्राकृत अवस्था में कफ बल तथा ओज के रूप में विद्यमान रहता है तथा विकृत होने पर मल कहलाता है। साथ में विकृत कफ पापमा अर्थात विभिन्न रोगों को उत्पन्न करने वाला भी होता है। कफ के गुण में सबसे पहले भौतिक गुण देखते हैं। चरक सूत्र स्थान 1 में कहा है कि गुरु, शीत, मृदु, स्निग्ध, मधुर, स्थिर, पिच्छिलाः श्लेष्मणः प्रशमं यान्ति विपरीत गुणैर्गुणाः। अर्थात कफ में गुरु, शीत, मृदु, स्निग्ध, मधुर, स्थिर, पिच्छिल यह 7 गुण होते हैं। अष्टांग हृदय सूत्र स्थान 1 का श्लोक है स्निग्धः शीतो गुरुः मंदः श्लक्ष्णो मृत्सन्न स्थिर कफः। यहाँ पर वाग्भट ने भी कफ के सात गुण बताए हैं, लेकिन चरकोक्त मधुर, मृदु और पिच्छिल के बदले मंद, मृत्सन्न और श्लक्ष्ण गुण बताए हैं। आचार्य सुश्रुत ने सूत्रस्थान 21 में कहा है कि श्लेष्मा श्वेतो गुरु स्निग्धः पिच्छिलः शीत एव च मधुरस्त्व विदग्धः स्यात् विदग्धो लवणः स्मृतः। यहाँ पर सुश्रुत ने कफ के 8 गुण बताते हुए कहा है कि विदग्धावस्था में लवण रस होता है। अर्थात कफ के टोटल भौतिक गुण है गुरु, शीत, मृदु, स्निग्ध, मधुर, स्थिर, पिच्छिल, श्वेत, मंद, मृत्सन्न और श्लक्ष्ण। इसे आपको याद करना पड़ेगा। तो इसके लिए न्यूमोनिक है गुशी, मृषि, मस्ती, P, 2S, 2M। यहाँ पर गु से गुरु, शी से शीत, मृ से मृदु, सी से स्निग्ध, म से मधुर, स्ति से स्थिर तथा पी से पिच्छिल और साथ में 2S से श्वेत और श्लक्ष्ण तथा 2M से मंद और मृत्सन्न। ऐसे आपको याद रखना है। अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा, लेकिन आगे चल के बिल्कुल इजी हो जाएगा क्योंकि यह बार बार पढ़ने में आता रहेगा और याद हो जाएगा। आगे रासायनिक गुण देखते हैं। प्राकृतावस्था में कफ का रस मधुर होता है तथा सुश्रुत मतानुसार विदग्धावस्था में लवण रस होता है। प्राकृत अवस्था में कफ बल तथा ओज के रूप में विद्यमान रहता है तथा शरीर की वृद्धि में सहायक होता है और विकृतावस्था में मल के रूप में रहता है, जिसे चरक ने पापमा अर्थात विभिन्न रोगों को उत्पन्न करने वाला कहा है। यह पॉइंट शॉर्ट क्वेश्चन के लिए उपयोगी है, तो याद कर लीजिए। आगे मानसिक गुण देखें तो यह तमोगुण प्रधान है, इसीलिए नैसर्गिक गुण रस, गंध, रूप, शब्द और स्पर्श है। नेक्स्ट कफ का स्वरूप देखते हैं। कफ स्नेह गुण युक्त, शीत गुण वाला, शुक्ल, भारीपन युक्त अर्थात गुरु, मीठापन युक्त अर्थात मधुर, स्थिरता वाला, पिच्छिल अर्थात चिकनापन वाला होता है। इन शॉर्ट कफ के गुण ही कफ का स्वरूप है। कफ के स्थान उरह प्रदेश, कंठ, शिर, क्लोम, पर्वसंधि, ग्रीवा, रस, मेद और आमाशय है। कफ के प्राकृत कर्म देखते हैं। जैसे वात का गति कर्म तथा पित्त का अग्निकर्म है, वैसे कफ का उदक कर्म है। हमने स्टार्टिंग में देखा कि कफ शरीर की वृद्धि तथा बल के लिए सहायक है। यही कफ का प्राकृत कर्म है। कफ बॉडी का बाइंडिंग सब्सटेंस है। हमारी बाहरी दुनिया में वाटर का जो कर्म है वही बॉडी में कफ का कर्म है। कफ बॉडी के सारे स्ट्रक्चर को क्लोजली बाइंड करके रखता है। इस तरह कफ शरीर का स्नेहन करता है। बंधन अर्थात अलाइनमेंट के लिए जरूरी है।
शरीर में स्थिरता अर्थात स्टेबिलिटी कफ के कारण आती है। गुरुता अर्थात हेवीनेस भी कफ के कारण ही होता है। वृषता और बल अर्थात इम्यूनिटी पावर भी कफ का ही कर्म है। ये तो शारीरिक कर्म है। अगर मानसिक कर्म देखें तो क्षमा अर्थात फॉरगेटफुलनेस तथा धृति अर्थात पेशेंस कफ का ही कर्म है। अलोभ अर्थात उदारता भी कफ का कर्म है। इसके अलावा संधि संश्लेषण, रोपण तथा पूरण ये तीनों भी कफ के कर्म है। बॉडी की प्रकृति निर्धारित करते समय यह सारे पॉइंट उपयोगी है। इसकी सहायता से हम शरीर की प्रकृति जान सकते हैं। यह सारे कफ के प्राकृत कर्म हैं। वात और पित्त की तरह कफ के भी 5 प्रकार है। शारंगधर संहिता में कहा है कि क्लेदनः स्नेहनश्चैव रसना अवलंबनः श्लेषकः च इति नामानि कफस्य उक्ता अनुक्रमात्। अर्थात कफ के 5 प्रकार है। क्लेदक कफ, अवलंबक कफ, बोधक कफ, तर्पक कफ और श्लेषक कफ। आगे यह 5 प्रकार के कफ के प्राकृत गुण तथा कर्म देखते हैं। सबसे पहले कफ के वाग्भट तथा सुश्रुत के अनुसार स्‍थान देखते हैं। क्लेदक कफ का स्‍थान आमाशय और विशेषतः ऊर्ध्व आमाशय है। अवलंबक कफ का स्‍थान वाग्भट ने उरस्थ तथा त्रिक, जबकि सुश्रुत ने उरह प्रदेश बताया है। बोधक कफ का स्‍थान वाग्भटानुसार रसना अर्थात जिह्वा तथा सुश्रुत अनुसार जिह्वा मूल और कंठ है। तर्पक कफ का स्‍थान शिरः प्रदेश, खास करके मस्तिष्कावरण कला मध्य बताया गया है तथा श्लेषक कफ का स्‍थान संधि में बताया गया है। तो यह थे कफ के स्‍थान। अब सुश्रुतानुसार कफ के प्रकृतिस्थ गुण देखते हैं। क्लेदक कफ का प्रकृतिस्थ गुण क्लेदन अर्थात स्नेहन है। अवलंबक कफ का गुण बल एवं स्थिरता है। बोधक कफ का गुण रोपण है। तर्पक कफ का गुण पूरण है तथा श्लेषक कफ का गुण संधि संश्लेषण है। AIPGET preparation के लिए यह सारे पॉइंट याद रखना है। यहाँ पर आप एक चीज ध्यान रखिए, तर्पक कफ का जैसे प्रकृतिस्थ गुण पूर्ण है, वैसे प्राणवायु का प्रकृतिस्थ गुण भी पूर्ण है। यह MCQ short question answer सबके लिए उपयोगी है, तो यह पॉइंट आप ध्यान रखिए। अब प्राकृत और विकृत कर्म देखते हैं। सबसे पहले क्लेदक कफ। क्लेदक कफ आमाशय में अन्न का क्लेदन अर्थात आर्द्रीकरण करता है, इसलिए प्राकृत कर्म है अन्न का क्लेदन और अन्य कफों की वृद्धि।
क्लेदक कफ की विकृति होने पर मंदाग्नि, वमन, अजीर्ण, गुरुता, रल्लास, अम्लपित्त आदि व्याधि की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट है अवलंबक कफ। अवलंबक कफ अन्न रस अर्थात रस धातु के साथ मिलकर श्लेष्म स्थानों में पहुंचकर उदक कर्म से अवलंबन अर्थात सहारा देने का काम करता है। इसलिए अवलंबक कफ का प्राकृत कर्म है त्रिक संधारण व हृदय का अवलंबन, और विकृति होने पर हृदय एवं फुफ्फुस रोग की उत्पत्ति होती है। आगे देखते हैं बोधक कफ। बोधक कफ अपने सौम्य गुण से जिह्वा को रस ग्रहण का ज्ञान करवाता है, इसलिए प्राकृत कर्म है रस बोधन और अन्नकण को विभाजित करना, और विकृति होने पर मुखशोष, मुखपाक, रल्लास और अत्यधिक लालास्राव आदि व्याधि की उत्पत्ति होती है। आगे तर्पक कफ मस्तिष्क और ज्ञानेंद्रियों का तर्पण करता है अर्थात पोषक द्रव्य प्रदान करता है, जिससे ज्ञानेंद्रिय अपने विषय को ग्रहण करने में समर्थ बनती है। इसलिए तर्पक कफ का प्राकृत कर्म शिरस्थित इंद्रियों का तर्पण है तथा इनकी विकृति होने पर लोभ, ईर्ष्या आदि मानस विकार, अविवेक, मस्तिष्क दौर्बल्य, ज्ञानेंद्रिय की विकृतियां आदि व्याधि की उत्पत्ति होती है। और अंत में है श्लेषक कफ। श्लेषक कफ शरीरस्थ संधियों का श्लेषण करके उनको अनुग्रह करते हैं अर्थात संधियों को स्निग्धता, श्लक्षणता और पिच्छिलता प्रदान करता है। इसीलिए श्लेषक कफ का प्राकृत कर्म है संधियों का स्नेहन, पोषण व इन्हें जोड़े रखना, और इनकी विकृति होने पर संधिगत रोग जैसे आमवात, संधिवात आदि की उत्पत्ति होती है। तो यह था कफ दोष का संपूर्ण वर्णन। आपको अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आंसर देने का प्रयास जरूर करूंगी। साथ में अगर वीडियो को लेकर कोई सजेशन है तो वह भी आप जरूर शेयर करें। Thank you so much.